नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं तृप्ति। मुंबई के एनसीबी दफ्तर में चमकती एक्ट्रेसेस के बुझे हुए चेहरे दिखाई दिए। कोई हैश का सच बताने आई, कोई गांजे की गुत्थी सुलझाने आई, तो कोई सीबीडी ऑयल की एबीसीडी समझाने पहुंची। Deepika Padukone, Sara Ali Khan और Shraddha Kapoor ड्रग चैट्स की पूछताछ के लिए एनसीबी दफ्तर बुलाई गई थीं, जहां Deepika Padukone ने माना कि हां, मैंने माल मांगा था। सारा ने मांगा कि मैं सिगरेट पीती हूं। श्रद्धा ने माना कि हां, सीबीडी ऑयल मैंने मंगाया था। लेकिन इन हीरोइनों के इस कबूलनामे का सच क्या है? क्या वो वाकई सच बोलकर कानून की मदद कर रही हैं या फिर इस सच की आड़ में कानून से बचने की कोशिश कर रही हैं? इनके कबूलनामे की स्क्रिप्ट इनके वकीलों ने लिखी है और सब की सब अच्छे से डायलॉग की रिहर्सल करके एनसीबी के दफ्तर पहुंची थी। आखिर क्यों अपनी इमेज को दांव पर लगाकर Deepika Padukone, Sara Ali Khan और Shraddha Kapoor को मानना पड़ा कि ये ड्रग चैट्स उन्हीं की हैं? अगर वो ऐसा नहीं करती तो क्या होता? तो सबसे पहले मस्तानी की बात करते हैं, जो अपने बाजीराव के बिना यानी रणवीर सिंह के बिना मीडिया को चकमा देते हुए अकेली एनसीबी के दफ्तर पहुंची, जहां दीपिका को उस चैट का जवाब देना था जिसमें उन्होंने अपनी मैनेजर करिश्मा प्रकाश से पूछा था, माल है क्या? तो एनसीबी ने उनसे ये आज जरूर पूछा होगा कि माल मिला क्या। Deepika Padukone से एनसीबी ने करीब साढ़े पांच घंटे तक पूछताछ की। खास बात यह है कि इस व्हाट्सएप ग्रुप का जो नाम था चैट में, उसका नाम था DP plus K A plus Kwan, यानी Deepika Padukone प्लस करिश्मा प्रकाश और क्वान। और इस ड्रग चैट ग्रुप की एडमिन दीपिका ही हैं। इसमें दीपिका के अलावा करिश्मा प्रकाश, जया साहा, क्वान के मालिक ध्रुव, अरिंदम दास जो कि 2017 में क्वान का सीईओ था, और क्वान का ही एक और फाउंडर मेंबर विजय सुब्रमण्यम शामिल थे। यानी Deepika Padukone के इस ग्रुप में क्वान के ही लोग थे और इसमें ड्रग्स से जुड़ी बातें होती थीं। आज जब एनसीबी ने दीपिका को बुलाया तो वहां पर दीपिका की मैनेजर करिश्मा प्रकाश भी मौजूद थीं। एनसीबी ने दोनों को आमने सामने बैठाकर 2017 की उस ड्रग चैट को सामने रख दिया और पूछा कि क्या ये आप दोनों की चैट है? Deepika Padukone ने ये मान लिया कि ये चैट उन्होंने ही की थी। इस चैट में दीपिका ने करिश्मा से पूछा था कि माल है क्या, जिस पर करिश्मा ने जवाब दिया था कि घर पर है, मैं बांद्रा में हूं, अमित से भिजवा दूं। दीपिका ने कहा यस प्लीज। साथ ही दीपिका ने यह भी क्लियर किया कि हैश चाहिए, गांजा नहीं। और करिश्मा ने कहा हाँ हैश है।
इस ड्रग चैट में ऐसा कोई कंफ्यूजन है ही नहीं जिससे इस बात को नकारा जा सके कि ये ड्रग्स के बारे में नहीं थी, क्योंकि इसमें साफ-साफ हैश मांगी गई है। जाहिर है Deepika Padukone के वकीलों ने उन्हें समझा दिया होगा कि ये डिजिटल एविडेंस है, इसलिए इसे नकारा ही नहीं जा सकता, इसलिए मान लेना कि ये चैट आपने ही की है। और दीपिका ने ऐसा किया भी। और हैश के सवाल पर उन्होंने सिगरेट लेने की बात तो मानी, लेकिन किसी भी प्रतिबंधित ड्रग के इस्तेमाल पर उन्होंने ठीक से जवाब नहीं दिया। लेकिन ड्रग चैट कबूल करने से दीपिका को क्या फायदे होंगे और किस तरह के नुकसान हो सकते हैं? क्या ये कबूल कर लेने से दीपिका जेल जा सकती हैं? क्या इससे ये साबित हो जाएगा कि दीपिका ड्रग्स लेने की आदी हैं? क्या इससे ये साबित हो जाएगा कि दीपिका ने ड्रग्स खरीदी या फिर किसी और के लिए मंगवाई? तो इसका जवाब यह है कि दीपिका के सिर्फ ये मान लेने से कि ये चैट उन्होंने की है, एनसीबी ये साबित नहीं कर सकती कि Deepika Padukone ने ड्रग्स खरीदी या इस्तेमाल की। इसके लिए एनसीबी को साबित करना होगा कि दीपिका ने इस ड्रग्स के लिए अपने पास से पैसे दिए या उन्होंने खुद इसका इस्तेमाल किया या किसी को ये ड्रग्स पहुंचाई, जो बिना पुख्ता सबूतों के आसान नहीं है। ये बात Deepika Padukone को भी पता है, इसीलिए उन्होंने बिना कोई नखरे किए मान लिया कि ये चैट उन्होंने ही की है। लेकिन दीपिका ने ये नहीं माना कि वो ड्रग्स लेती है। जब एनसीबी ने उनसे पूछा कि इस चैट में हैश का क्या मतलब है, तो दीपिका ने गोलमोल जवाब देने शुरू कर दिए और इसीलिए कहा जा रहा था कि दीपिका के जवाबों से एनसीबी संतुष्ट नहीं है। दीपिका से पूछा गया कि इस चैट में जिस अमित का जिक्र करिश्मा कर रही है, क्या आप उसे जानती हैं? क्या KWAN कंपनी सेलिब्रिटीज के लिए ड्रग्स का इंतजाम करती है? और अगर नहीं करती तो फिर इस व्हाट्सएप ग्रुप पर ड्रग्स की बातें क्यों की जा रही हैं? दीपिका ने साढ़े पांच घंटे एनसीबी के दफ्तर में इन्हीं सवालों के जवाब देते हुए काटे। हालांकि अभी उनसे जुलाई 2019 में karan johar के घर हुई पार्टी से जुड़े सवाल नहीं पूछे गए हैं, क्योंकि उस केस की अलग से जांच चल रही है। बहुत मुमकिन है कि अगर उस जांच में करण के घर की कथित ड्रग पार्टी में सितारों के ड्रग्स लेने के सबूत मिलते हैं तो Deepika Padukone को फिर से एनसीबी के सामने पेश होना पड़ेगा, क्योंकि उस पार्टी में भी वो मौजूद थी। लेकिन फिलहाल Deepika Padukone साढ़े पांच घंटे बाद एनसीबी के दफ्तर से बाहर निकल गई अपनी ड्रग चैट से जुड़े सवाल के जवाब देने के बाद। तो अब सवाल ये उठता है कि इससे उन्हें फायदा क्या हुआ? पहला तो ये कि चैट के बारे में झूठ बोलकर वो आसानी से फंस जाती, क्योंकि वो चैट सबूत के साथ पेश की गई थी, इसलिए दीपिका झूठ बोलने से बच गई। दूसरा, अगर कल को चैट में जिस अमित का जिक्र किया गया है वो अगर ये बोलता है कि दीपिका को उसने हैश दी थी और पैसे भी लिए थे, तो भी दीपिका के ऊपर ड्रग्स लेने या उसके इस्तेमाल करने का आरोप लगता, लेकिन आसानी से बेल मिल सकती है। लेकिन अगर दीपिका बोलती कि ये ड्रग्स उन्होंने अपने लिए नहीं ली बल्कि किसी और के लिए मंगाई थी, तो उन पर ड्रग्स सप्लाई के आरोप लगते और वो भी RheaChakraborty की तरह फंसती और जेल जा सकती थी। तो इस कबूलनामे से दीपिका ने खुद को जेल जाने से बचाया है।
तो दीपिका ने इसमें खोया क्या? दीपिका ने अपनी ब्रांड वैल्यू खो दी है। अब जब भी दीपिका डिप्रेशन जैसी बीमारी के बारे में आंखें भरकर बोलेंगी तो उनके आंसुओं पर कोई यकीन नहीं करेगा। फिटनेस के नाम पर इंस्टाग्राम पर वो जो हेल्दी डाइट पोस्ट करेंगी तो उसका मजाक उड़ाया जाएगा। अगर लोगों की नाराजगी बढ़ी तो सड़क टू की तरह उनकी फिल्मों को बायकॉट भी किया जा सकता है, जिससे उन्हें फाइनेंशियल लॉस भी झेलना पड़ सकता है। कई ब्रांड्स जिन्हें वो एंडोर्स करती हैं उनके हाथ से निकल सकते हैं, क्योंकि ब्रांड एंडोर्समेंट में सेलिब्रिटी की इमेज ही मायने रखती है। कहा जा रहा है कि NCB Deepika Padukone को फिर से पूछताछ के लिए बुला सकती है, क्योंकि कई ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब उन्हें अब तक दीपिका से नहीं मिले हैं। Deepika Padukone का नाम एनसीबी के सामने पकड़े गए ड्रग पैडलर्स के जरिए सामने आया था। वहीं Sara Ali Khan और Shraddha Kapoor का नाम सुशांत सिंह मौत के मामले की जांच के दौरान ड्रग्स में फंसी RheaChakraborty ने लिया था। सारा और श्रद्धा से भी सुशांत के फार्म हाउस पर हुई कथित ड्रग पार्टी और KWAN कंपनी के मैनेजर जया साहा के साथ हुई ड्रग चैट्स का सच पूछा गया। एनसीबी के दफ्तर में जहां एक तरफ Deepika Padukone माल के बारे में बता रही थी, वहीं दूसरी तरफ Sara Ali Khan पहुंची गांजे के बारे में बताने और श्रद्धा को जवाब देना पड़ रहा था सीबीडी ऑयल के इस्तेमाल को लेकर। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि Sara Ali Khan ने ये माना है कि वो और सुशांत सिंह राजपूत फिल्म केदारनाथ की शूटिंग के दौरान रिलेशनशिप में थे। वो कुछ दिनों के लिए सुशांत के साथ उनके कैप्री हाइट्स वाले फ्लैट में रहने भी गई थी। वो पावना के फार्म हाउस पर भी सुशांत के साथ जाती थी, लेकिन उन्होंने कभी कोई ड्रग्स नहीं ली। सारा ने बताया कि सुशांत गांजा पीते थे, लेकिन उन्होंने कभी किसी तरह की कोई ड्रग्स नहीं ली। हालांकि Sara Ali Khan ने भी दीपिका की तरह सिगरेट पीने की बात जरूर कबूल की है। वैसे भी वो इससे इनकार नहीं कर सकती थी, क्योंकि हाल ही में सुशांत के साथ पावना के फार्म हाउस की उनकी तस्वीरें मीडिया में आई थी, जिसमें सारा सुशांत के साथ सिगरेट पीती हुई दिखाई दी थी। एनसीबी को दिए अपने इस बयान में Sara Ali Khan भी ड्रग केस से बच सकती हैं, क्योंकि सारा का नाम RheaChakraborty ने लिया था। ऐसे में एनसीबी को यह साबित करना होगा कि सारा ड्रग्स लेती है, क्योंकि सारा का नाम RheaChakraborty ने लिया था, इसलिए वो रिया से भी सारा के खिलाफ सबूत इकट्ठा करने में मदद मांग सकती हैं। Shraddha Kapoor ने भी सुशांत सिंह के साथ फिल्म छिछोरे में काम किया था और वो भी सुशांत के पावना वाले फार्म हाउस में पार्टी में जा चुकी हैं। एनसीबी के पास Shraddha Kapoor और सुशांत की मैनेजर जया साहा के बीच हुई ड्रग चैट्स मौजूद हैं। जब एनसीबी ने श्रद्धा से ड्रग चैट के बारे में पूछा तो उन्होंने इस बात से साफ इनकार कर दिया कि सुशांत के फार्म हाउस पर उन्होंने पार्टी के दौरान किसी भी तरह की कोई ड्रग ली थी, लेकिन जया साहा से उन्होंने सीबीडी ऑयल मंगाने की बात कबूल कर ली है।
Deepika Padukone, Sara Ali Khan और Shraddha Kapoor तीनों ने ही एनसीबी के सामने वो बातें मानी हैं जिसमें वो जेल जाने से आसानी से बच सकती हैं, भले ही इससे उनकी इमेज के चिथड़े उड़ जाएं। वैसे भी RheaChakraborty की हालत देखने के बाद बड़े-बड़े सितारे अपनी इमेज को छोड़कर जेल जाने से बचने के तरीके ढूंढ रहे हैं। दूसरी बात यह भी है कि ये तीनों अपने-अपने वकीलों से सलाह मशवरा करके और एनसीबी के सवालों के जवाबों की पूरी तैयारी करके पूछताछ के लिए पहुंची थी। लेकिन इन तीनों के केस में एक कॉमन चीज है, तो वो है KWAN talent company. Deepika, Sara और श्रद्धा तीनों एक साथ किसी भी ड्रग चैट के व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं हैं। तीनों की अलग-अलग चैट्स हैं, लेकिन हर एक के साथ ड्रग चैट में क्वान कंपनी के लोग जुड़े हैं। तो क्या क्वान टैलेंट कंपनी सेलिब्रिटीज के पीआर के साथ-साथ ड्रग्स के कारोबार में भी शामिल है? आखिर हर सेलिब्रिटी क्लाइंट को यही लोग ड्रग्स पहुंचाने की बात करते क्यों मिल रहे हैं? क्या अपने क्लाइंट्स की पर्सनल पार्टीज में भी ये लोग ड्रग्स पहुंचाते थे? गिन चुन के वही नाम सामने आ रहे हैं, जया साहा, करिश्मा प्रकाश, क्वान का सीईओ ध्रुव, इसके अलावा जो क्वान कंपनी के लोग हैं उन्हीं के नाम पूरे चैट में दिखाई दे रहे हैं। अगर एनसीबी की जांच में ये सच निकलता है कि क्वान कंपनी के ड्रग्स के कारोबार से कुछ रिश्ते हैं, तो क्वान कंपनी पर गंभीर धाराएं लग सकती हैं और ये कंपनी हमेशा के लिए बंद भी हो सकती है। जो भी हो, लेकिन बॉलीवुड से ड्रग्स कंपनी की सफाई होना बेहद जरूरी है। कहा तो यह भी जा रहा है कि इस बार एनसीबी पूरी कमर कसकर बॉलीवुड के ड्रग्स के गटर को साफ करने निकली है और ये सफाई अभी आने वाले एक डेढ़ साल तक चलेगी, जब तक कि बॉलीवुड का ड्रग्स का गटर पूरी तरह से साफ नहीं हो जाता और इसका किंग पिन यानी अंडरवर्ल्ड से इसके रिश्ते सामने जाहिर नहीं हो जाते और जो मुख्य आरोपी हैं वो पकड़े नहीं जाते। देखते हैं एनसीबी की ये जांच कब तक और कहां तक पहुंचती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें।